नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। जब तन्हाई में आपकी याद आती है, होठों पे एक ही फरियाद आती है, खुदा आपको हर खुशी दे, क्योंकि आज भी हमारी हर खुशी आपके बाद आती है। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज की डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज जिनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारे गुड विशेस। तो चलिए शुरू करते हैं। कागज के नोटों से आखिर किस किस को खरीदोगे? किस्मत आजमाने के लिए आज भी सिक्का उछाला जाता है। हालात वो ना रखें जो हौसलों को बदल दे, बल्कि हौसला वो रखो जो हालातों को बदल दे। शतरंज का शौकीन नहीं था, इसीलिए धोखा खा गए। वो मोहरे चल रहे थे और मैं रिश्तेदारी निभा रहा था। आपको सोच समझकर विश्वास करना चाहिए, चाहे वो आपके अपने ही क्यों ना हो, कितने ही करीब क्यों ना हो। विश्वास करना है तो अपने माता-पिता पर करो, जो हमेशा आपके लिए दुआ करते हैं। मेरा वजूद नहीं किसी तलवार और तख्तो ताज का मोहताज। मैं अपने हुनर और होठों की हंसी से लोगों के दिलों पर राज करती हूँ। आप भी हमेशा प्यार से रहिए सबके साथ, फिर सब आपके अपने बन जाएंगे। कोई दोस्त कभी पुराना नहीं होता, कुछ दिन बात ना करने से बेगाना नहीं होता। दोस्ती में दूरी तो आती रहती है, पर दूरी का मतलब भुलाना नहीं होता। तो चलिए बात कर लेते हैं आज के डेली राशिफल के बारे में।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है लकी रंग यानी कि लकी कलर बन रहा है आज के लिए लाल रंग, और भाग्यशाली अंक जो बन रहा है वो नंबर तीन रहेगा। सितारे कहते हैं कि अगर आज काम का मन ना हो तो आप काम के लिए खुद को और भी प्रोत्साहन देने की आवश्यकता नहीं है। काम के बारे में लिया शॉर्टकट आज आपको नुकसान दे सकता है, इसलिए काम करें तो पूरे मन से करें। आज आपका जो ध्यान है वो मौज मस्ती की ओर ज़्यादा देखने को मिल सकता है। काम से जुड़े यात्रा में नुकसान हो सकता है। आज आपको जागरूक भी रहना है इस चीज़ के बारे में। परिवार के सदस्य आपके अस्थिर स्वभाव से परेशान रह सकते हैं, इसलिए आपको जल्दी से अपने बारे में सोचना होगा और अपने ये स्वभाव को स्थिर करना होगा। आज आपको जो है बड़े बुजुर्गों से काफ़ी हद तक फ़ायदा देखने को मिल सकता है। कोई भी अगर आपके मन में कोई चीज़ चल रही थी जिसका आपको सोल्यूशन नहीं मिल रहा था, वो भी आज आपको उसका सोल्यूशन बड़ी आसानी से मिल सकता है। आज आपकी योग्यता और क्षमता लोगों के सामने आने से उनके दिल में आपके प्रति विशेष सम्मान बन सकता है।
किसी ज़रूरतमंद मित्र की मदद करने से आपको आत्मिक शांति मिलेगी। कुछ समय परिवार के साथ हास परिहास और मनोरंजन से रिलेटेड कामों में टाइम स्पेंड कर सकते हैं आप। बच्चों के साथ काफ़ी अच्छा समय गुजर सकता है आपका। वाहन या कोई भी मशीनरी से रिलेटेड उपकरण बहुत ही ध्यानपूर्वक इस्तेमाल करें। किसी रिश्तेदार से रिलेटेड कोई अप्रिय या अशुभ समाचार मिल सकता है आपको। खर्चों की आज अधिकता ज़्यादा दिख रही है, अंकुश लगाना होगा वरना गड़बड़ हो सकती है आपके लिए। याद रखिएगा इस बात को। आज फैसला जो है किसी को सुनाने से पहले उसके बारे में आपको ज़्यादा सोच विचार कर लेना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आज आपका गुस्सा आपके लिए काफ़ी हद तक नुकसानदेह साबित हो सकता है। आपको वर्तमान में रहने की आवश्यकता है, भूतकाल से बाहर निकलने की कोशिश कीजिए। आज आपको चाहे कि किसी ख्यालों के बारे में मत सोचिए रहिए जो आपको छोड़कर चला गया है, या फिर जिसके बारे में आपको बहुत ही ज़्यादा जो है आपको परेशानी होती है उनके बारे में सोचते वक्त, तो आपको जो है भूतकाल से निकलना पड़ेगा। अरे वर्तमान में जिए। आपकी जो है कहीं बातें आपके खिलाफ बोली जा सकती है। कोई जो है आपकी छोटी छोटी बातों को जो है बहुत ही बड़ा चढ़ाकर बोल सकता है और उसमें प्लस माइनस कर सकता है, जिसकी वजह से जो है आपके लिए बहुत ही मुश्किल हो सकती है। इसलिए आपको ये ध्यान रखना होगा कि जो भी शब्द का इस्तेमाल करें ज़रा सोच समझ कर कीजिएगा। आज आपके शत्रु जाग सकते हैं। साथ ही में आज आपको अपने माता से बहुत हद तक लाभ मिल सकता है। वो लाभ जो है किसी भी रूप में हो सकता है। अगर आज आपके दिन जो है किसी को गुप्त दान करते हैं तो वो बहुत ही बढ़िया रहेगा। आपकी मानसिक टेंशन भी दूर होती नजर आएंगी। दौड़ धूप की दिक्कत तो रहेगी, लेकिन कार्य की सफलता आपकी थकान को दूर भी कर सकती है। समय की चाल आपके पक्ष में है, यानी कि सितारे आप ही के अंदर हैं। अनुभवी लोगों का साथ मिलेगा। घर में किसी नज़दीकी रिश्तेदार या फिर दोस्त के यहाँ जाने से घर में बहुत ही चहल पहल रहेगी और खुशनुमा माहौल बना रहेगा। अदालत की वजह से जो है स्टूडेंट्स जो है अपनी पढ़ाई से बिछुड़ सकते हैं, यानी कि आज आलस के कारण आपकी जो पढ़ाई है वो छूट सकती है, इसलिए आलस मत कीजिएगा। आलस बहुत ही अजीब सी बीमारी है जिसे अगर आप लग जाए तो आप पढ़ नहीं सकते, कुछ कर नहीं सकते ज़िंदगी में, इसलिए आलस से बचाव रखिएगा। किसी भी प्रकार की यात्रा को करने से आज आपको परहेज करना होगा, क्योंकि किसी भी प्रकार का फ़ायदा ना होने की स्थिति लग रही है आज के दिन। यानी कि देखिए शॉर्टकट में बताऊं तो आज यात्रा से कोई लाभ नहीं होगा। संतान की परेशानियों से आपका सहयोग जो है वो उत्तम रहेगा। आज आपको जो है संतान की प्रॉब्लम को सुलझाने में उनकी मदद करनी चाहिए। इसी के साथ ही बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर की। तो आज बिजनेस और करियर में व्यवसाय में बहुत ही ज़्यादा कार्य और किसी नई जिम्मेदारी की दिक्कत रहेगी आज के दिन। घर परिवार की उलझनों से ध्यान हटाकर अपने बिजनेस पर ध्यान दें। नौकरी पेशा व्यक्ति अपने लक्ष्य को पूर्ण रूप में समर्थ रहेंगे। आज है ट्रांसफ़र हो सकता है आप में से कुछ लोगों का, तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। साथ ही में सितारे ये भी कहते हैं कि आज आप में से कुछ लोग जो हैं बहुत ही अच्छे तरीके से और आसानी से अपने काम को कंप्लीट कर पाएंगे, आपको कोई भी दिक्कतें नज़र नहीं आएंगी।
आज कार्य क्षेत्र में अपने प्रतिनिधियों की गतिविधियों को नज़रअंदाज मत कीजिएगा। वे लोग आपकी कार्यप्रणाली की नकल कर सकते हैं। किसी उच्च में वरिष्ठ अधिकारी के सहयोग से राज्य के काम आपके कंप्लीट हो जाएंगे। कहीं से रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा भी आपको मिल सकता है आज के दिन। आज आपको जो है काम में जागरूकता की आवश्यकता है, तो हमेशा आपको जो है जागृत रहना चाहिए अपने काम के प्रति। बात करते हैं और आगे बढ़ते हैं आज की लव लाइफ के बारे में। तो लव लाइफ कहती है कि अगर आप ज़्यादा ही बिजी रहेंगे तो घर परिवार पर समय देना आपके लिए बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, जिससे जो है आपके प्रेम संबंधों में भी थोड़ी बहुत दूरियां आ सकती है। तो इसीलिए अपने परिवार पर भी समय दीजिए, इससे जो है आपका जो रिश्ते हैं बहुत ही ज़्यादा मजबूत बनेंगे और बच्चों के साथ भी ज़्यादा टाइम स्पेंड कीजिएगा, उनको बहुत अच्छा लगेगा। बाकी जो है घर का वातावरण आज खुशनुमा बना रहेगा। आपका पार्टनर, लाइफ पार्टनर बहुत ही अच्छा सहयोग कर सकता है। अपने लाइफ पार्टनर को मानसिक सहयोग दें, उन्हें बहुत ही अच्छा लगेगा। साथ ही में आज दोनों जो हैं किसी गेट टुगेदर फंक्शन में भी जा सकते हैं। वैवाहिक जीवन में आज कुछ लोगों का जो है एक या दो परसेंट तनाव बना रहेगा। जीवन साथी का सहयोग परिवार में दो बहुत ही शांतिपूर्वक वातावरण बना देगा और उनको अनुशासित भी बनाकर रखेगा। किसी मांगलिक कार्य से रिलेटेड आज योजनाएं बन सकती हैं। जो लोग सिंगल्स हैं उनको जो है आप अपना लाइफ पार्टनर मिल सकता है आज के दिन और घंटों समय जो है आपका फ़ोन पर ही उनसे बातें करने में निकल जाएगा। चलिए अब आपके बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में। तो आज का दिन जो है स्वास्थ्य कहता है कि शरीर में जो है कहीं पर चोट लग सकती है, जिससे तकलीफ हो सकती है आपको। कई लोगों को खांसी जुकाम की शिकायत रह सकती है। आयुर्वेदिक चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करें, आपको बहुत ही राहत मिल सकती है। साथ ही में आज जो है बाकी लोगों का स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा। माइग्रेन और सिर दर्द जैसे छोटी मोटी दिक्कतें आ सकती हैं, लेकिन चिंता मत कीजिए। अगर आप जो है बैलेंस डाइट लेंगे, अच्छा खान पान रखेंगे तो आपको इस मुश्किल से जल्दी ही निजात मिल जाएगी, यानी कि ये प्रॉब्लम आपकी बहुत ही जल्दी सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए अंत में बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय कहता है कि आज आपको गायत्री मंत्र का जो है पाठ करना चाहिए। आप एक सौ आठ बार भी जाप कर सकते हैं। साथ ही में आज हनुमान चालीसा का पाठ भी करना बेहद ज़रूरी रहेगा। और हाँ, अगर आप जो है आज किसी को खाना खिलाते हैं तो वो भी बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिल सकता है। तो ये बड़ा ही आसान सा उपाय है, आप इसे ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें।